मित्रो कैशे हो स्री सत्य शाय लक्ष्वी महन विद्याले महवास से पटेल जया बहन के आप सव कहा गिक्षागत करती हों विश्य हिंदी कक्षा पाँच चलो मित्रो आज हम कक्षा पाँच में पाठ तीर स्वच्चिता यह पाठ पड़ेंगे तो यहाँ पे क्या स्वच्चिता च्वच्चिता की बारे में दिखेंगे च्वच्चिता यह इतले चुक्खाई तो हमें हमारे गर में भी च्वच्चिता रखनी चाहिए और हमारे गाउं में शहर में देश में हमें कैसा रहना चाहिए स्वच्च और च्वच्चिता रखनी चाहिए यह हमारी नैतिक फरज है तो यहां पर हमें स्वच्चता का पाठ पढ़ाया जा रहा है और हम आज स्वच्चता के पाठ पढ़ेंगे तो यहाँ पे एक बालक दिखाई देता है और यहाँ पे दुसरा घर है वो उसमें आदमी भी दिखाई देता है आदमी क्या कर रहा है जो केला है उसका चील का ऐसे ही डाल रहा है और एक लड़का है वो कुड़े दान में डाल रहा है तो वो क्या है जो लड़का अच्छा कारिया कर रहा है और जो आदमी है वो अच्छा कारिया नहीं करता और वो गंद की फेला रहा है तो हमें जीवन में चच्चता का बहुत महत्व है चच्चता और शास्ताई का गनिष्ट रबंध है जब हम अच्छे स्वच रहेंगे तो हम अच्छी तरह से जी शकेंगे, अच्छी तरह से रह सकेंगे, आरुग्या मुक्त रहेंगे, हम गंद की रोगों की जड़ ही याने जहां जहां गंद की फेली होगी, वहां रोग भी बढ़ता है और तुरांत आ जाता है, तो हमें जो क ुआ आगे कच्रा कुड़े दन में ही डालना चाहिए। हमें सवच्छ जगत सुंदर जगत का नीर्मान कर सकते है। हम चाहे तो अच्छी तरह से च्षथा रख सकते हैं और चाहे तो गंदकी भी फिला सकते हैं। पर हमें क्या करना है सच रहना है और साथ ही अच्छा स्वास्थाई भी प्राप्त करना है तो चलो हम आगे चलेंगे एक दिन अजय ने मोहन को अपने जन्मदीन पर बुलाया क्या क्या एक दिन किस ने बुलाया अजय ने अजय ने किसको बुलाया मोहन को एक दिवश्चु थेयो अजय ये मोहन ने तेनी वर्ष गाटना दिवश्चे तेना घरे बुलावियो मोहन ने उशे उप्भार में देने के लिए कहान्यों की एक पुस्तक खरी दी आपड़े जे वर्ष काटना दिवश्चे आपड़े बदा बेट शोगाद आपिये छे गिफ्ट आपिये छे ते इने शुकरियो एने वार्था ओन एक पुस्तक खरी दियो उशे रंगीन का गज में लपेटा ओर अजय के घर चल पड़ा इने शुकरियो जे आपड़े गिफ्ट होई प्रेजन्ट तो आपड़े शुकरिये छे ने सरास्रीते संगारिये छे तिवीरी ते अजये पन सरास्रीते रंगीन का गळमा विटालियो अने ये अजये ना गेर चवा निकली पड़ियो चैसे ही महन अजये की गली में पहुचा उषके उपर केले का एक छिल का आग्या जिवो महन अजये नी गली मा पहुचियो किती ना उपर केला नी एक छाल आवी पड़ी आपणे ही चित्रमा पन चोई सक्किये छे छी छी कितनी बूरी आदत थे सुकाहे छे छी कितली गंदी आदत छे महन ने मनमा विच्यारियो उषने छिल का उठाया ओर इधर उधर देखा इने जे पड़ेलू हतु छोटलू छाल ते उपाड़ीली दी अने आम तेम जोईू कोछ दूरी पर उषे एक कुडादान दिखाए दिया कुडादान अटले कचरा पेटी तो थोड़े दूर तेने एक कचरा पेटी दिखाए उषने छिल का उष्मे डाल दिया तेने शुकर्यू छालू पाडिने तेमा नाखिती दी बहुत सा कुडा कुडे दान के बाहर फेला हुआ था जब कुडा दान या ने कच्रा पी ती पन belum कच्रा थी बराय गएली हती अनि ये कच्रो आंते फेलाय गएलो हतो बदो बाहर बेराएलो हतो उहां मक्खी आं बिनक रही थी और चारों और गंदकी फेली होई थी जो गंदकी होई त्या माखी होई ने माखी मच्चर जिवात बधू होई छे तो त्या माखी हो बणबणी रही हती औने चारी बाजू गंदकी फिलाएली हती कोच और आगे बढ़ा तो मोहन को बड़ी बदबू आई उसने दिखा नालियों में कुड़े के कारण पानी रुका हुआ है उसी पानी शे बदबू आ रही है जहरे पानी गिराई छे नदी माँ आके तड़ामा कसे पन तो पानी गंदू थाई छे अने जे बधी खुब अच बदबू आवी छे तो एने शूर जो थोड़े आगळ वत्ता मोहन ने खोब दुरगंदा आवी तेने जो नालियों में कच्चराने लिदे पानी अटकी गई हतु एज पानी मती दुरगंदा आवती हती गंदी भाषा आवती हती मोहन नाक पर रुमाल रखे अजय के घर पहुंचा मोहन नाक उपर रुमाल रखी ने अजय ना घरे पहुच्यों वहाँ अजय के और भी कई मित्र आये थे अजय ने मोहन का अपनी मा और पिताशे मिलाया एजनी वस गाठ थी इना गरे इना भीजा मित्र पणाविया हता अजय मुहन ने तेना मातापिता नी मुलाकात करावी अजय की दादी जो पीमार थी मुहन उष्णी भी मिला सुचे अजयना दादी कोण हता पीमार हता तो मुहन तीमने पौण मरियो मैज पर खाने की चीजे रखी थी मैज याने टेबल टेबल पर सु हतू खावानी वस्तो मुक्य हती जिन पर बार-बार मक्या आती जाती थी मुहन ने अजय से कहा सुझे जे टेबल पर वस्तो मुक्य ले थी त्या माखियो वारव वार बेस्ती हती तो मोहने अजय ने कहियो अजय तुम्हारे महले में इतनी गंद की क्यों है प्रस्थनार चीहना चे अजय सुरी मोहने अजय ने प्रस्थना करियो चे के तहरा महले माटली बदी गंद की केम चे क्या नगरपाली का उशे शाफ नहीं कराती सु नगरपालिका इने साफ नथी करावती अजय की माता जी ने कहा बेटा नगरपालिका की गाड़ी आया करती है अजय नी माता इस सु कहिऊ बेटा नगरपालिका नी गाड़ी आवे छे जगह जगह कुड़े दान भी है पर कूछ लोग उनमें कूडा नहीं डालती वे कूडा सड़क पर ही फैक देते हैं इसलिए सफाई नहीं रहती सुकहेचे नगरिपरिकानी गाडी ठेर ठेर एते जग्या जग्या ये आवेची परन्तु कितलाक लोको कचरो कचरा बेटी मा नाखता नथी याने कचरो रस्ता पर अच कचरो फैकी देचे तेथी सफायद नथी रहती सुकहेचे तेथी गंद कीज रहेचे सारी सफायद हती हती दुसरे दिन पाट साला में दुसरे दिन पाट साला में मुहन ने अपने अध्याफक को यह बात बताई शुकर्यू बीजा दिवशे निशार मा मोहन एते ना सिख सकने आ बात करी मोहन सॉरी अध्यापक में कहा तुम ठीक कहते हो शुकर्यू तुम ठीक कहते हो तुम बराबर कही रही हो गंद की बहुत से रुगों की जड है गंद की शुचे जड एकले कारण गंद की घणा रुगों कारण चे मूर चे पर हमें भी नगरपाले गया की सहायता करनी चाहिए जे नगरपाली का स्वच्चिता राखे छे परन्तु आपणे नगरपाली का निपण स्वच्चिता इनी पण सहायता करवी जए मदत करवी जए चलो और श्वच्वयम शफाय का काम प्रारम करें चलो आपणे पण सफायनों काम शरू करिये प्रारम भेटले शुरू शरू करिये रविवार के दीन सभी अजैके महल्ले में गये रविवार ना दीवशे बद्धा अजैना महल्लामां गया शबके हाथ में एक-एक टोकरी और जाडू थे बद्धा ना हाथ मां एक-एक तूपली अने जाडू हता सड़क पर जाड़ू लगा करों होने कुडाई कठा किया सड़क पर इलोकोई शुकरियों शफाई करी जाड़ू लगाई औने कचरों ब्यगों करियो नालियों की सफाई की ओर पानी का रास्ता बनाया जे बदा पानी भेतू बन थे गयोतू तीनाडियों नी शफाई करी औने पाणी ने भवा माटे रस्तो बनाव्यो उष्ने मख्यी मच्छर मानने वाली दवा डाली सुकरी औने माख्यी औने मच्छरों मरेवी दवानो चटकाव करी यो कुडे दैन पर ढकन रखा एकले कचरा पेटी पर पर ढकन मुखे ढकी दिदू एकले गंद की फिला आती बंद थाई छे बच्च में बहुत उत्सा था ढकन रखा महले में रहने वाले सभी लोग बहार निकल आई और उन्हें देखने लगे शुक थायो जे महल्ला मा रहता है ताल महल्ला वाशियो बद्धा बार निकलिया विया आने जोवा लागिया बच्चो में बहुत उत्सा हता देख्टे ही देख्टे पुरा महल्ला चच्चा हो गया की बारोको मा खुबज उत्सा हतो अध्यापकने लोगो को समझाया अध्यापकने लोगो को समझाया शिक्सके लोगोंने समझाया के ये घर का कुडा कुडे दान में ही डाले शुकहिऊ कि तेवों घर्नों कच्रों कच्रा पेटी माज नाखे वे घर के आसपास सफाई रखे क्योंकि गंद कीशे रोग फेलते है उन्होंने कहा मेरी पाट साला के बालक सब्ताह में एक बार यहां आया करेंगे अन्य तेमने कहिऊ कि मारी साड़ाना बालों को अठवाडिया मां एक वखत अहीं आवसी वे आपके मुहलों को शाफ करेंगे आप भी इस काम में उनकी सहाइता करें क्या कहते है सिक्सक क्या आपके मुहलों में आयेंगे साफ करेंगे और आपको भी इनकी सहाइता करनी है सुकह यह तमारा मुहलों मां आवसी अठवड़ आमा एक दिवश अने यह उसाफ करेंगे तमारे पॉन आकाम मा तिमने मदद करवानी छे एक व्यक्ति ने आगे बढ़ कर कहा नहीं नहीं एक व्यक्ति यह अगर आवी ने कहिऊ ना ना इन बच्चों को आने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आव बाड़ोको ने आववानी कई जरूर न थी हम लोग श्रयम ही अपने महल्ले को स्वच्च रखेंगे श्रयम एक ले पोते खुद अमे लोगो जातेज अमारा महल्लाने स्वच्च राखी शू अब आप इशे हम्मेशा साफ सुत्रा पाएंगे अमारा महल्लाने स्वच्च राखी शू हवे तम्याने हम्मेशा माटे स्वच्च साफ चुक्खो जो इसो तो हमें भी यह पाट से क्या सीख लेनी है कि हमें भी हमारा गाम महल्ला स्वच्च रखना चाहिए जो कच्रा है वो कच्रा कुड़े दान में ही डालना है और कोई इधर उधर फेलाता है तो हमें उसको समझाना है समझा बुझा कर कहना है कि हमारा कच्रा कुड़े दान में ही डालना है हमें गंदकी करनी नहीं चाहिए क्योंकि वह गंदकी रोगों की जड़ है गंदकिशे, कई माखी, मच्छर, जिवा, तित्यादी फिल जाते हैं और रोब बढ़ जाता है तो अब हमें सब्दार्थ लिखना है क्या लिखना है? सब्दार्थ और अभ्यास, निम्नलिकित प्रश्णों के उत्तर लिखना है और श्वाध्याई श्वाध्याई में प्रश्णा एक निम्नलिकित प्रश्णों के उत्तर लिखे प्रश्णा दूसरा निचे दिये गए विश्यसराणों का आख्या में प्रयोप कीजे और प्रश्णा दिसरा अंगो को कामशे मिलाए कांचे जिसे कांचे क्या होता है क्या करते है कांचे हम आक्षे नाक्षे यहां अंगो हुमारे अंग दिये गए उस्षे हमें क्या करना है वो लिखना है बस तो ही मिलान को वाक्या में लिखे और क्रिया को रेखांकित किजिए क्या करना है क्रिया को रेखांकित करना है कान से हमें क्या करता है गाना सुनते हैं आक्षे देख सकते हैं नाक्षे सुनते हैं तो इसी तरह हमें अंगों का काम से मिलाईए अब प्रश्ण चौथा नीचे दिया गया दुश्य का वरणन किजी यहां जो दुश्य दिया गया है उसका हमें वरणन करना चाहिए यह किसका दुश्य है वो हमें सोचना है और लिखना है यह दुश्य किसका है पता है ना यहां दीपावली का त्युहर दिया गया है तो हमें दीपावली के बारे में लिखना है प्रश्णा पांच निमने लिखी तिवी सोय पर चर्चा करके लिखे यहाँ पर हमें चर्चा करनी है और लिखना है जैसे मेरा गाउं, मेरी दिन चर्या अब सात्वा पता की जियो और लिखे स्वस्त रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, वो तो हमें भी पता है, कि हमें स्वस्त रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए, और क्या नहीं करना चाहिए, तो आपको ये सब्दार्त, अभ्यास और श्राध्याय लिखना है, और नॉट्बुक में, और श्राध्याय को थी दोनों में लिखना ह और लिख कर बेजना है चलो बाई फिर मिलेंगे